तो फाइनली बबीता जी को उनकी कार मिलने के बाद सब कुछ हँसी खुशी से होने के बाद अब जो नई स्टोरी स्टार्ट होने वाली है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। क्योंकि सभी तारक मेहता फैंस को इंतज़ार है कि कब वो टप्पू और Sonu की एक लव स्टोरी देखें। जी हाँ दोस्तों तो कुछ दिन पहले जब टप्पू की एक फ्रेंड गोकुलधाम में आई थी तो Sonu को उससे काफ़ी ज़्यादा जेलेसी हो रही थी। यानी कि Sonu के मन में भी टप्पू के लिए फीलिंग्स हैं। और रिसेंट प्रोमो में जब टप्पू Sonu को चॉकलेट गिफ्ट करता है और वो दोनों हक करते हैं तो उसके बाद भिड़े का ऐसा देखकर गुस्सा करना इसी और इशारा कर रहा है कि यहाँ पर टप्पू और Sonu की लव स्टोरी देखने को मिल सकती है। और वैसे भी शो में अब एक ऐसी ही स्टोरी की ज़रूरत है तारक मेहता सीरियल को, क्योंकि पिछले कुछ टाइम में टीआरपी नॉर्मल से कम हो रही है। हालाँकि यहाँ पर टप्पू और Sonu की शादी की स्टोरी भी देखने को मिल सकती है, जो कि भिड़े कभी होने नहीं देगा वैसे तो। और अगर ये स्टोरी चलती है तो उसके एंड में शायद हमें खोदा पहाड़ निकली चुईया जैसा कुछ देखने को मिल सकता है। हालाँकि ये जो स्टोरी है, ये कुछ दिन चलती है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाएगा ये देखना। तो what do you guys think कि नई स्टोरी में कुछ ऐसा हो सकता है, या फिर ये एक दो एपिसोड की ही कहानी होगी? आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताना और रियल टॉक को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना तारक मेहता से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए।